यदि आपने आईटीआई में एडमिशन ले लिया है और आपको पता नहीं है कि Electrician ट्रेड में कितनी किताबें होती है और कौन सी किताबें होती हैं, तो आप सही वीडियो पर क्लिक किए हैं, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी मैं दूंगा कि आप यहां पर कौन सी किताबें पढ़ने वाले हैं Electrician ट्रेड में और कौन सी किताबें होती है, सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा। चलिए, पहली किताबें जो इसमें आती है, सबसे मुख्य टॉपिक इसमें आता है ये आपका बेसिक Electrician थ्योरी। कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है कि यही आप बुक लेंगे, आपके अनुसार आपको जो भी यहाँ पर अच्छी बुक लगे बुक शॉप पे जाइएगा, वहाँ पे जो भी आपको अच्छी बुक लगे वो खरीदिएगा। ये आपका पहला आता है बेसिक Electrician थ्योरी, जो कि Electrician ट्रेड्स हैं उनके लिए बेस्ट है। और आप सभी को मालूम है इस समय जो यहाँ पर कर दिया गया है, सेमेस्टर को हटाकर फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर कर दिया गया है, तो ये आपको किताब दो वर्ष में पढ़नी है, ठीक है, इसको आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पर दूसरी बुक आती है, वो आपका आता है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, जो कि ये केवल वन ईयर की यहाँ पर बुक है, क्योंकि सेकेंड ईयर में जब आप चले जाएंगे तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल आपकी ख़त्म हो जाती है, केवल ये फर्स्ट ईयर में ही रहता है। तो इस तरह यहाँ पर पहली आपकी बुक हो जाती है ये आपका Electrician थ्योरी, और दूसरी बुक आपकी होती है ये एम्प्लॉयबिलिटी स्किल आती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर तीसरी बुक आती है इंजीनियरिंग ड्राइंग की, जो कि ज़्यादातर बच्चे इसमें में ही फेल होते हैं। ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, क्योंकि इसमें ऐसे भी क्वेश्चन दिए जाते हैं जो कि स्टूडेंट इसको नहीं कर पाते हैं, और जो प्रैक्टिस कर पाते हैं वही इसको लगा पाते हैं, क्योंकि इसमें आपको फिगर बनाना होता है। और इस समय ये आपकी कर दिए गए फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर, लेकिन मैं आपको जो यहाँ पर फिगर कवर किया हूँ ये आपका पुराना फिगर है, अर्थात ये सेमेस्टर वाइज का, जैसे कि आप देख सकते हैं फर्स्ट ईयर, सेकेंड और थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर का ये आपका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो चौथी बुक आपकी आती है वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस की आती है, और उसके बाद आपका आता है एक और जो कि प्रैक्टिकली का बुक होता है। और प्रैक्टिकली आपका वर्कशॉप कैलकुलेशन में जो भी आपका प्रैक्टिकल कराया जाता है वो इसी बुक से कराया जाता है, मतलब कि प्रैक्टिकली बुक से ही कराया जाता है। तो इस तरह आपकी कितनी बुक हो जाती है, एक आपका हो जाता है प्रैक्टिकल, उसके बाद calculation, workshop calculation and science, उसके बाद आपका आता है इंजीनियरिंग ड्राइंग, तीन बुक, और ये आपकी लास्ट बुक आती है कौन सा, ये एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, और उसके बाद एक और बुक है वो आपका है बेसिक Electrician थ्योरी। तो इस तरह आपकी यहाँ पर कितनी बुक हो जाती है, एक, आ, एक, दो, तीन, चार, पाँच। इस तरह आपको पांच बुक पढ़ना पड़ता है आईटीआई यदि आपने Electrician में यदि आपने एडमिशन ले लिया है तो। तो दोस्तों ये थी कैसी जानकारी, कमेंट में जरूर बताइएगा। इस तरह की कोई भी जानकारी चाहिए तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं।